नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करेंगे जो सबसे जो लंबी जो अंतःप्रवाही नदी है और सबसे लंबी जो अंतःप्रवाही नदी है जिसका नाम है घग्गर। तो दोस्तों, आज हम घग्गर नदी के बारे में चर्चा करेंगे। इस घग्गर नदी को राजस्थान का शोक के नाम से भी जाना जाता है। इसी घग्गर नदी को नट नदी, हकरा नदी, सोतरा नदी व राजस्थान का शोक के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, हम लोग चर्चा करते हैं घग्गर नदी। याद रखिएगा, घग्गर अलग है और घाघरा नदी अलग है। ये जो घग्गर नदी है, ये एकमात्र ऐसी नदी है जो हिमालय से निकलकर हमारे राजस्थान के अंतर्गत आती है। तो घग्गर नदी जो है, इसका जो हिमालय की सबसे लास्ट की जो श्रेणी है हिमालय की, जिसको हम लोग नाम देते हैं शिवालिक श्रेणी। तो याद रखिएगा, घग्गर नदी का उद्गम कौन सी श्रेणी से होता है हिमालय की? तो शिवालिक श्रेणी से। और बात करें शिवालिक श्रेणी में कहाँ से होता है, तो ये जो हिमाचल प्रदेश है राज्य, हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत एक जगह है शिमला, और शिमला के अंतर्गत जो पहाड़ियाँ हैं उन पहाड़ियों को नाम दिया जाता है कालका की पहाड़ियाँ। तो कालका की पहाड़ियों से इस घग्गर नदी का उद्गम होता है। इसके बाद हिमाचल से ये पंजाब, हरियाणा, राजस्थान होते हुए और ये पाकिस्तान के कई बार एक विशेष जगह पोर्ट अब्बास तक चली जाती है। और यहीं पर इस नदी का एक विशेष नाम मिलता है हकरा। तो दोस्तों, पाकिस्तान में घग्गर नदी को क्या कहा जाता है? हकरा। तो बात करते हैं विस्तृत इसकी। सबसे पहले बात करें घग्गर नदी प्राचीन काल की कौन सी नदी के स्थान पर बह रही है, तो प्राचीन कालीन एक नदी बहा करती थी इस क्षेत्र से, उसका नाम था सरस्वती। तो दोस्तों याद रखिएगा, सरस्वती के स्थान पर वर्तमान में कौन नदी बह रही है? घग्गर। फिर बात करें घग्गर नदी के उपनाम की, तो घग्गर नदी के उपनाम इसे नट नदी, इसे हकरा, यानी पाकिस्तान वाले क्षेत्र में हकरा नदी, इसके अलावा इसे सोतरा नदी, सोतरा सोतरा नदी, इसके अलावा इसी को कहा गया लेटी हुई नदी, लेटी हुई नदी, इसी को कहा गया है मृत नदी, मृत नदी या डेड रिवर, डेड रिवर। और पहले ये राजस्थान में बहुत ज़्यादा जन और धन की हानि किया करती थी, इसलिए इसको कहा गया राजस्थान का शोक।
तो राजस्थान का शोक। और याद रखिए सबसे लंबी अंतःप्रवाही नदी, सबसे लंबी जो अंतःप्रवाही नदी है वो भी कौन है? तो घग्गर ही है। तो दोस्तों घग्गर नदी को नट नदी, हकरा नदी, सोतरा नदी, लेटी हुई नदी, मृत नदी, राजस्थान का शोक और सबसे लंबी अंतःप्रवाही नदी के नाम से जाना जाता है। फिर बात करें दोस्तों इस नदी का जो उद्गम है, उस उद्गम की अगर हम लोग बात करते हैं तो नदी का जो उद्गम है वो कहाँ से माना जाता है? तो जो शिवालिक जो श्रेणी है हिमालय की, शिवालिक श्रेणी, इस शिवालिक श्रेणी से इसका उद्गम होता है। फिर ये पंजाब के अंतर्गत बहती है तो पंजाब में चितांग कहलाती है, पंजाब में ये चितांग कहलाती है। राजस्थान में ये जहाँ से प्रवेश करती है वो जिला है हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ जिले के अंतर्गत राजस्थान में जहाँ से प्रवेश करती है वो कस्बा है टीबी। टीबी नामक कस्बे से और हनुमानगढ़ जिले से ये राजस्थान में प्रवेश करती है। और याद रखिएगा यहीं पर ये राजस्थान की सबसे नीची झील तलवाड़ा, दोस्तों तिलवाड़ा बाड़मेर में है, यह है तलवाड़ा। तो तलवाड़ा जो झील है, इस तलवाड़ा झील को भरने वाली भी कौन नदी है? तो घग्गर। और ये जो तलवाड़ा झील है ये राजस्थान की सबसे नीची झील मानी जाती है, सबसे नीची झील मानी जाती है तलवाड़ा, जबकि नक्की को सबसे ऊंची माना जाता है, जबकि भारत में सबसे ऊंची चोलामू को माना जाता है और विश्व की सबसे ऊंची को टीटीकाका का नाम दिया जाता है, जो बोलीविया में अड़तीस सौ बारह मीटर। तलवाड़ा झील को भरती है, तलवाड़ा को भरने के बाद में ये आगे बहती है। इसी के किनारे प्राचीन काल राजस्थान का सबसे प्राचीन दुर्ग भटनेर है। इसी के किनारे सभ्यता स्थल है कालीबंगा और दूसरा पीलीबंगा। तो कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल, ये सभ्यताओं का संबंध भी कौन सी नदी है? रंगमहल। दोस्तों रंगमहल हनुमानगढ़ के अंतर्गत है, जबकि रंगपुर गुजरात के अंतर्गत है। तो ये भटनेर भी इसी के किनारे है, कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल, ये हनुमानगढ़ से बहती हुई फिर ये आगे चली जाती है श्री गंगानगर ज़िले में। और श्री गंगानगर ज़िले के दो शहर जो वर्तमान में जो जिला भी बन चुका है, अनूपगढ़ और दूसरा सूरतगढ़। तो सूरतगढ़ व अनूपगढ़ किस नदी के किनारे बसे हैं? तो इसका उत्तर भी होगा घग्गर। फिर ये रेड क्लिफ पार कर जाती है और पाकिस्तान के कहाँ चली जाती है? पोर्ट अब्बास के अंतर्गत चली जाती है। नदी की कुल लंबाई चार सौ पैंसठ किलोमीटर के करीबन मानी जाती है और ये एकमात्र नदी है जो कि राजस्थान की कैसी नदी की श्रेणी में आती है, अंतर्राष्ट्रीय नदी है क्योंकि ये रेड क्लिफ को पार करती है। तो रेड क्लिफ को पार करने वाली राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय नदी के तौर पर जानी जाती है घग्गर। दोस्तों, घग्गर प्राचीन सरस्वती के स्थान पर बह रही है, इसलिए इसको नदीतमा, नदीतमा यानी नदियों में प्रमुख का नाम भी दिया गया था। इसी को सबसे पवित्र, सबसे पवित्र नदी का दर्जा भी दिया गया, क्योंकि ऋग्वेद के अनुसार अगर हम देखें या ये कहें कि जो वैदिक सभ्यता के अनुसार हम देखें तो सबसे ज़्यादा पवित्र नदी सरस्वती मानी गई, सबसे महत्वपूर्ण नदी सिंधु को माना गया। यहाँ तक कि गंगा का उल्लेख एक बार हुआ है ऋग्वेद में और यमुना का उल्लेख है वो तीन बार हुआ है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण कौन मानी गई तो सिंधु, और सबसे पवित्र कौन मानी गई सरस्वती। इसी सरस्वती के स्थान पर वर्तमान में बह रही है ये घग्गर। तो दोस्तों, ये थी राजस्थान की सबसे लंबी अंतःप्रवाही नदी घग्गर। और घग्गर नदी का उद्गम हिमालय की जो सबसे नीची श्रेणी है शिवालिक श्रेणी, हिमाचल प्रदेश में शिमला के पास शिवालिक श्रेणी में कालका की पहाड़ियों से, क्योंकि वहाँ कालका माता का मंदिर है इसलिए इन पहाड़ियों को बोलते हैं कालका की पहाड़ियाँ। कालका की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है। फिर ये पंजाब में चितांग कहलाती है। फिर हरियाणा के अंतर्गत ये फुलटर झील को भरती हुई आगे चलती है। राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले से टीबी नामक कस्बे से ये प्रवेश करती है। यहीं पर ये राजस्थान की सबसे नीची झील तलवाड़ा को भरती है। इसी के किनारे कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल सभ्यता है। इसी के किनारे राजस्थान का सबसे प्राचीन दुर्ग है जिसे वो भटनेर बोलते हैं, जिस पर सबसे ज़्यादा विदेशियों ने आक्रमण किया है, जबकि सबसे ज़्यादा देसी आक्रमण आपके अजमेर के तारागढ़ पर हुए हैं। फिर इसी के किनारे एशिया का कृषि फार्म के लिए प्रसिद्ध है सूरतगढ़, ये इसी के किनारे है। फिर नेक्स्ट है इसी के किनारे अनूपगढ़ है जो वर्तमान में जिले के लिए सुर्खियों में है। फिर ये सूरतगढ़ अनूपगढ़ से बहती हुई कई बार है पाकिस्तान के पोर्ट अब्बास तक चली जाती है, जहाँ इसको हकरा कहा जाता है। तो दोस्तों, ये हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर जिले से बहती हुई रेड क्लिफ को पार करती है। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।